नवी मुंबई पनवेल में लाला चंदन का जखीरा बरामत किया गया है कूल मिला कर 10 टन लाल चंदन की लकड़ी का जखीरा बरामत किया गया है जिसकी कीमत भारत में 1.5 सी यार है और विदेश में इसकी कीमत 3 कुरूर रूपें के आसपास बताई जा रही है यह करवाही वन विभाग ने गुपसुचना मिलने के बात की है इस चंदन के जखीरों को विदेश भेजा जाना था जिसे बड़े ही चलाकी के साथ नारियल के नीचे छुपा कर नवी मुंबी तक पहुंचाया गया था वन विभाग के करवाही में चंदन और वाहन को जब्त किये है साथ ही वाहन चालक और क्लीनर को किरफतार कर लिया गया है हम आपको बताना चाहेंगे कि इसमें पहले भी वन विभाग कस्टम और क्राइम ब्रांश ने करोड़ों के चंदन जब्त किये है लेकिन क्यों वह तसकर पकड में नहीं आता यह एक एहम सवाल है जो सोचने पर मजबूर कर देती है करने के बाद में इनका रिमांड हम मांगेंगे जैसे मिलेगा इसके पढ़ी है और इसके पहले भी हम देशेशों चार उफेंसेस पकड़े है चार एक पुलिस के साथ मिलके भी पखड़ा है क्राइम प्रैंड के साथ में हमारे पनवेल में जो पड़स पर नाका है वहां पर ह और फिर जो है सो क्राइम ब्रैंच वालों पकड़ा है कस्टम वालों पकड़ा है वो सारे मतलब जए अन पिटी के आसपास तो इसकी जुआ सो कीमत इतनी है तो इसका रिजन जो है सो हमने तलाश करने की गोशिश किया तो यह किसी पेंट में इसके टॉइस भी बनाते हैं अच्छे फॉरिन कंट्रीज में और किसी पेंट में यूज करते हैं इसको एंटी रेडियाक्टिव कुस्तों इसकी क्वालिटी है ऐसा सुनने में आया है अभी हम फोरैंसी को भी देंगे जा स्वालापूर का पूरा चेंज होता है इनका मोड़स अफ्रेंडी है कि ड्राइवर क्लीनर सब कुछ चेंज होती जाता है फिर उसके आगे जो लाएंगे महारा स्ट्रा में एलग बदल जाएंगे तो इनको पता ही नहीं चलता इनको एक दूसरे को हेंड़ करते चलते हैं और उनको पताया जाता है कि यह दावे पे या एक ऐसा कोई भी प्लेस रहता है तो उस जगे पर रुखने के लिए इनको कहा जाता है